ठीक है यह recording जो है सब अब जो okay का option आएगा वो कर देना अब मैं start करती हूँ ठीक है अब हम आज का topic पड़ेंगे आज हमारे chapter खतम हो जाएगा आईरवेट के मौलिक सिध्धान्थ मैं हम पहले न हम सिध्धान्थ का मतलब देखेंगे क्या होता बलेग सिध्धान मौलिक सिध्धान जो वर्ड है इस से मूड़ से बनाए ठीक है तो맛 क्या होता है किसी बीद चीज का बेस जो होता है कोई भी चीज की फाउंडेशन जो कहते हैं अब हम कहते हैं घर किस पर बनता है तो हमारे कहते हैं घर एक फाउंडेशन पर बनता है तो वह मूल है या फिर कोई प्लांट है तो उसकी जो रूट्स होती है उसके उपर वह प्लांट टिका हुआ होते हैं तो वह उसको मूल होती है रूट को मूल कहते हैं तो मूल क्या होता है उस मूल से ही मौलिक सिधान्त बनता है मतलब जो ऐसे बेसिक हैं फंडेमेंटल प्रिंसिपल्स हैं जिसके उपर हमारा आयरवेद जो है टिका हुआ है वह है मौलिक सिधान्त होते हैं अब तुम्हारा को जब ठीक है अब फिर तुम उसको explain करने के लिए मॉलिक सिधान्त बता दिया क्या होता है उसके बाद तुम ऐसे भी बता से क्ते हो कि जिसे कोई भी प्लांट होता है कोई भी हमारा व्रिक्ष है उसकी जो जड़े होती है उसे मूल कहा जाता है क्योंकि उसके उपर सारा हमारा हमार क्या होता है किसी भी चीज़ का एक हमने एक प्रथम अस्तित्व में आए एवं सदेव उसकी उपस्तिती बनी रहे अब मूल क्या होता है किसी भी चीज़ का एक हमने आए एक हमने प्लांट लिया है अब उसको मूल क्या होगा लिये हमारा प्लांट है हमारे ट्री है इसका मूल क्या है ठीके तो मोल किसी पदार मूल होता है ठीक है फॉर्स्ट जो इनिशियेट होता है मतलब जिसके थ्रू जो हमारा पूरा प्लांट उगा है वो क्या था उसका मूल थाना सबसे पहले उसकी रूट्स होती है ठीक है तो सर्वर प्रथम जो अस्तित्व में आए और उसके बाद नेक्स्ट पार्ट क्या कहा सदेव उसकी उपस्थिती बनी रहे मतलब कई वर ऐसा होता है कि प्लांट उपर से तो डेड हो गया पर उसकी रूट्स वायबल है अभी भी ठीक है फिर नेक्स टाइम क्या हुआ नेक्स टाइम दुबारा से स्प्रिंग सीजन आता है और वह प्लांट कर जाता है मतलब किसी पदार्थ के उस भाग को कहते हैं जो सर्व प्रथम अस्तित्व में आए एवं सदेव उसकी उपस्थिती बनी रहे मतलब उसकी उपस्थिती बनी रहने चाहिए हमेशा तो इसका रिलेशन आयुर्वेट से कैसे हुआ कि जो आयुर्वेट के ऐसे प्रिंसिपल्स हैं जो हमेशा आयुर्वेट के होने से पहले से भी वह प्रिंसिपल्स वैलिड थे मतलब अब इसमें देखेंगे तो उसमें क्या होता है त्री दोश है तो हम ऐसा थो नहीं है कि अगर जिस टाइम पर हमारा आयुर्वेट का अवतरण हुआ उस टाइम पर हमारे बॉड़ी में अंदर वात पित अरिजी थे तो नहीं थे एक उनकेालं कि नहीं थे मरें क्या है ऐसे सधान्ट एसे से ही एक्जिस्ट करते हैं और वो हमारी आयरवेद के मौलिक सिधानत रहेंगे ठीक है सरवर प्रत्रम अस्तित्व में आए एम सधेव उनकी उपस्तिती बनी रहे और ऐसे भी नहीं कि उनकी उपस्तिती खंडित हो जाए मतलब वह बात में ऐसा नहीं है कि अगर हम आयरवेद ठीक है? और मूल के अभाव में पदार्थ का अस्तित्व समापत हो जाता है इसका मतलब क्या हुआ अगर हमारा जो मूल है वो नहीं रहेगा तो हमारा जो पदार्थ है वो भी नहीं रहेगा मतलब अगर ऐरुवेद में से उसके मौलेक से धान्त निकाल दोगे तो आईरुवेद नहीं रहेगा है अगर हम और When आ कि निकाल रहे जाएगा वरेद लोनिकाल धनकाल देन तो क्या रहे साइक युक्वें होते हैं अब हम आगे चलते हैं कि जिन्हों ने फॉर्स टाइम पढ़ रहे हैं उनको क्योंकि तुमने अभी तक अस्टांग दे नहीं पढ़ा है तो ठीक है अब मैं तुमरें को बता दौत दो है process क्या होते हैं ऑफ हमको जा वह क्लिखोंकर है एरवेड के मालिक सिधान निम्र प्रकार के हैं उसमें फर्स्ट आता है ट्री गुण तरह के हमारे घुन होते हैं ठीक है अब हमारे तीन मानशे गुण है घुन मतलब कॉलिटी होती है और तीन मेंटल क्वालिटी जो हम कहेंगे वह क्या होती है सत्व राजस और तमसर धीक होगा हमारे अंदर का positive side ठीक है और जो हमारा तमस है हमारी हमारे mental का mentally एक जो evil side होता है उसको हम जो negative side बोलते हैं वो तमस होता है और राजस इसका mixture होता है ठीक है जब हम क्रिया शरीर जो है है हमारा physiology वाला है तब उसमें हम सत्व और राजस और तमस प्रकृति के गुण पढ़ते हैं ठीक है तो उसमें तुम्हां को detail में सुनने को मिलेगा पर अगर हमें लेमन लाग में बोलो तो यहीं होगा कि सत्व हमारा positive side होता है हमारे mental well-being का रजस हमारा इन दोनों का mixture होता है और तमस क्या होता है negative side जो हमारी एक तरसम कहते हैं एक positive side होते है evil side होती है और एक angel side होती है वो तुम इससे अगरा योनिक होते हैं उनके अंदर तमस गुण प्रधान होता है ठीक है अब यह तीन गुण प्रकृति में रहते हैं अब यह जो तीन गुण है सत्व राजितम यह प्रकृति में रहते हैं ठीक है और इन गुण को हमने कैसे टिवाइड के यह तीन गुण बताए है सत्वच रजस और तामस फिक है अब इन सत्व यह जो हमारा सत्व गोण है हमारा पॉजिटिव वाला और राजस गोण है इन दोनों का जब सईयोग होता है ठीक है सईयोग मतलब यह दोनों मिल गए तो किसकी उत्त्य होती है एक तुम्हार को पता होगा अगर नहीं पता तो बथाती हूं एक मतलब और दश मतलब 10 तो 10 प्लस 1 कितना हो गया 11 और इंद्रियां क्या होती हैं इंद्रियां हमारी होती है सेंस ओर्गेंस हमारे इंद्रियां वैसे तो उस पर कर्मिंद्रियां और ग्यान इंद्रियां होती हैं दोत्प्रगार की तो उसमें से जो ग्यान इंद्रियां होती हैं वो सेंस ओर्गेंस होती है और कर्मिंद्रियां हमारी जो हाथ पैर ये सब इन सब में कर्मिंद्रियों मे इंद्रिया इसमें क्या होती है 11 टाइप की इंद्रियों में पांच ग्यान इंद्रियां में क्या आइगा ईयिसे नौस माउथ हो यह कर्मिंद्रियां में जिनसे हम कार्य करते हैं हाथ पैर और यह उपस्थ ठीक है और राजस इंद्रियों में क्या हाता है और एक होती है मन ठीक है तो ग्यारा हो जाती है पांच कर्मिंद्रियां पांच ग्यान इंद्रियां और एक मन यह सारा मैं अभी एक्स्प्लेंड नहीं क सब्सक्राइब को तो इसलिए मैंने अभी बहुत ब्रीफ में बताया कि सेंसर होएंगी और जिनसे हम काम करते हैं दो हाथ दो पैर और एक उपस्त मतलब होता है जनाइटल और एक होता है मन तो ऐसे करके पांच प्लस प्लस एक ग्यारा हो जाती है ठीक है अब हमने दूसरा ज से उत्पत्ति किसकी होती है पंच तनमात्राएं एवं पंच महाभूत हमने जो आयरवेद में बताया था कि पांच प्रकार के महाभूत होते हैं प्रिथवी वायू जल अगनी आकाश पांच प्रकार के महाभूत होते हैं ठीक है इनके सहीं से हमारी श्रिष्टी बनती है ठ हम कहते हैं न कि हमारा जो ऐसपास का सरावंडिंग है उससे सब में आटम से ठीक है अब आटम कैसे हैं कोई होग्षिजन है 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 नाजटेशन है सारे यह सब चीज़ है उसी व्रकार हम जो आयवड में क्या कहते हैं हमारे जो आसपास की हर चीज़ है चाहे वो तुम हो मैं हूँ हमारे आसपास की वाल से फिर कंप्यूटर स्क्रीन है किससे बना हुआ है humans included मतब को जितनी भी चीज़ें सब चीज़ें पंच महाभूत से मिलके बनी है ठीक है तो हमने क्या बताया राजस और तमस से क्या बना पंच तनमात्रा है और उसके बाद पंच तनमात्रा से बनती हैं पंच महाभूत ठीक है तो यह हमारा first basic principle हुआ हमारा मौलिक सिधान्द का first basic principle हुआ त्रीगुण अब हम समझाया त्रीगुण क्या थे सत्व रज और तामस यह तीन गुण हो गए हमारे और इनसे हमारी एकादश इंद्रिया और पंच महाभूत की उत्पत्ती होती है ठीक है अब हमारा next जो है सिधान्द इस प्रकार स्रिष्ट्री त्रीगुण में होने से प्रतेक वस्तु में इनके अलग-अलग भावों की अभिव्यक्ति होती है अब कैसे बोला गया है इसमें कि हमारे जो पूरी स्रिष्टी है हमारी जो पूरी पूरा वर्ल्ड है पूरा जो यूनिवर्स है वो त्रीगुण से बना हुआ है क्यों क्योंकि हमारे जो पंच महाभूत है उसमें भी इनकी प्रधानता रहती है तो ह हमारा जो पंच महाभूत ही अगर इन से बने हैं तो पूरी शिष्टी भी एक तरह से इनी से बनी हो गई हैं और उसके अंदर अलग-अलग भावों की अभिव्यक्ति होती है मतलब किसी चीज में सत्व गुण जादा होगा किसी में रज गुण जादा होगा और किसी में ताम zbann a nih, वायू और आकाश थीच है यह पंच महाभूत है तुक कि हमारे जो पंच महाभूत है उसमें क्या आता है कि इसंज प्रिथव we लीकुट कंटेंट है या फिर जो वर्ल्ड के अंदर में जितना भी लिकुट कंटेंट है उसे हम जल से लेते हैं अगनी हमारा फाइर या फिर इसको अगर तुम इंग्लिश में समझोगे की सेझ में लोगे तो इसे एणरजी लेना कि हर चीज में energy है ना, एक kinetic energy है, potential energy, कुछ भी type के energy है, तो वो कैसी है, जाफे thermal energy है, तो वो कैसी है, energy की form में, ठीक है, तो उसे क्या कहते है, अगनी, ठीक है, वायू क्या होता है, वायू कि हमारे जो body में जब लेते हैं, कि कोई conduction करने की capacity है, हमारे जो nerve conduction होती है, वायू क्या होता है, से चलती रहती है, slow करती है, तो जिसमें भी movement होती है, तो हम उसे कहते हैं, वायू, ठीक है, और एक है, अकाश गुन, अकाश क्या होता है, अकाश का मतलब होता है, किसी भी चीज का absence, मतलब जैसे अगर हम space देखें, तो space में कुछ भी नहीं है, वहाँ पर बिल्कुल vacuum है, तो उस vacuum को हम आकाश कहते हैं, ठीक है, तो हमारे पास पांच महाबूत क्या होए, प्रित्वी, जल, अगनी, वायू और अकाश, यह हमारे पांच महाबूत होए, इनसे ही मानव शरी, और यहाँ पर प्रित्वी जो होता है, अगर हम इसे modern से relate करें, मतलब डाइरेक्ली relate नह तो मास रहते हैं, उसमें तो प्रित्वी को हम मास से relate करते हैं हमेशा, और जल हमारे को, उसका कोई भी liquid content जो होता है, ठीक है, उसे relate करते हैं, इनसे ही अब पंच महाबूत हैं, इनसे ही मानव शरीर, हमारी बोडी की हाथ, मतलब जो हम खाना खाते हैं, और शर्ट, यानि ज सिधान्त हुआ, ठीक है, ठीक है, अब इसमें बता रखा है, एक्जाम्पल घिवन है, इसमें कैसे, क्योंकि हमारा जो दोश है, हमारा जो वात, पित और कफ दोश है, इनकी भी उत्पत्ति किस से हुई है, वायू, पंच महाबूत से हुई है, तो वात की कैसे बता रहे हैं यहाँ पर वात जो होता है, वायू और अकाश से निर्मित होता है, पित जो होता है, अगनी से निर्मित होता है, और प्रिथवी, कफ जो होता है, वो प्रिथवी और जल से निर्मित होता है, ठीक है, अब हम जो तीन गुणों लेता है, हमारे तीन दोश लेते हैं, अमारी के वात पित और कफ उसमें कैसे हम समझेंगे कि कैसे यह महाभूत कैसे आए ठीक है तो हम वात को देखते हैं वात को हम वायू से रिलेट करते हैं ठीक है वायू मतलब एयर है तो एयर क्या होगा हमेशे लाइट होगी ठीक है तो वात के अंदर क्या क्या आएगा वायू तो आ तो वाक्यूम भी लाइट हुआ तो वात में क्या है या वायू प्लस आकाश अब सेकंड है पित अब पित क्या है पित तो ऑल्रेडी हीट के लिए होता है हमारी बॉडी का जितना भी अगने अगोण होता है न मतलब ऑल्रेडी जो ऊश्न चीजें हैं उनसे पित बढ़ेगा ठीक है या फिर अगनी है उससे पित की उत्पत्य होगी इन फैक्ट अचारे सुश्रुत ने थो पित को ही अगनी कहा है ठीक है तो पित क्या है अगनी हो गई यह तो डारेक्ट हो गया ठीक है और सेकंड हमारे थर्ड क्या बचा कफ कफ क्या होता है कफ हमारे बॉडी का क्ल ठीक, यह दोनों चीजे हैवी होती हैं वाई और आकाश लाइठ रहते हैं तो कफ में का आए प्रिथवी और चलती इस वजा से, इसका महाबूत का Cong accidentally क्या हुआ प्रिथवी और जल से निर्मित है ठीक है अब चरह से तीन प्रकार के दोश होते करने वाले होना वो उसको कंसाइस करके गिवन होता है तो इसलिए जो फर्स टाइम पढ़ रहे हैं उनको थोड़ा डिफिकल्ट भी होगा अंडरस्टाइंड करने के लिए पर यह ऐसा टॉपिक है कि तुमने अगर यह टॉपिक समझ लिया तो उसके बाद तुम्हारे को सबस ठीक के function उनको परफॉर्म करने में help करेगा वो धातु होता है तो फर्स धातु कौन सा होता है फर्स धातु है अमारा रस्टरा की मज़ग्जा और शुकर ठीक है तो धातु कैसे बताएंगे हम रस धातु क्या होता है रस धातु को हम एक तरह से हमारी बॉडी का ज्ट्टे होते हैं ऐसे ठीक है राजधातू क्या हुआ प्लाजमा से बना हुआ अब रक्त क्या हुआ रक्त को ब्लड से रेट करते हैं और ब्लड में भी जाज तर जो हमारे जो सेलिलर कंटेंट होता है उसको हम रक्त के अंदर डालते हैं ठीक है next क्या बना हमारा next हमारा धातु है मास ठीक है मास क्या होता है मास होता है muscular जो structures होते हैं जितने भी हमारे body के उनको हम मास के अंदर count करते हैं ठीक है और fourth जो है हमारा धातू वो है made, made को हम fat जो हमारा body का होता है उस से लेते हैं जितना हमारा fat या फिर lipid content है, वो सारा किस के अंदर आता है, made के अंदर आता है, फिर next हमारा fifth धातू जो है, वह है अस्थी घातू, अस्थी घातू क्या होता है हमारा bone इस्ट्रक्चर होता है जितने भी हमारी bones है, वो अस्थी घातू के अंदर आती है, और madja क्या होता है, ठीक है, madja हमारी body में bone marrow से relate करते हैं, तो हमारी एक ये bone है, ठीक है इसके अंदर जो रहता है bone marrow, थोड़े से टेड़ी मेड़ी बनी है, ठीक है, तो जो अंदर bone marrow होता है, उसको हम मज्जा कहते हैं, ठीक है, और next है शुक्र, शुक्रधातो होता है, हमारा semen या फिर जो हमारा आरतव या शुक्रधातो में जो eggs होते हैं, शुक्रशोनत, उससे हम relate कर सकते हैं, कि जो भी हमारा reproductive factor है, उसको हम शुक्रधातो में ले लेते हैं, कि males में sperm या semen से करतो, और females में जो आरतव या फिर जो eggs या ovulation होते हैं, उसको हम शुक्रधातो से relate कर लेते हैं, तो जितना भी reproductive factor है, वो हमारा आ गया शुक्रधातो के अंदर, ठीक है, अब हम second molecule से धानत पे थे, उसके अंदर हमने बताया था, धातो जो होते हैं, वो भी महाभूत से निर्मित होते हैं, कैसे, रस धातो के अंदर जल महाभूत होता है, रक्त धातो के अंदर अगने महाभूत होता है मास धातू के अंदर वायू जल और अगनी महाभूत होता है मेद के अंदर अगनी और जल होता है अस्थि के अंदर प्रित्वी अगनी और वायू होता है मज्जा के अंदर अगनी और जल होता है और शुक्र के अंदर भी जल होता है ठीक है अब यह मैं करने की कोशिश करती हूं पर जो लोग फर्स टाइम क्लास ले रहे हैं वो इस पर जादा इसको देखके जादा टेंशन नहीं लेंगे क्योंकि ये बाद में एंड तक आते आते तुम्हार को ये जो साथ धातू है ना टिप्स पर हो जाएंगी मतलब अभी तो तुम्हें सोच साथ धातू क्या है तो तुम एक प्लाजम में सब्सक्राइब क्या बताया Meer प्लास्मा प्लास्मा कंटेंट अल्रीं लिकूइड है और यसाल ही ओगा प्यूंकि वहां ज खाता हुमारा अग्यदों इसकों मिलते हैं याद करेंगे A-J, wedge, अबसे wedge की spelling हम कैसे बोलनी है, V-A-J, V-E-G नहीं बोलेंगे, V-A-J, तो मास, मास का opposite, wedge, तो wedge का है, V-A-J, V-A-J, वा-यू, अगनी और जल, ठीक है, अब मेध क्या होता है, मेध हमारा fat है, fat में क्या आया, अगनी और जल, ठीक है, अब अस्ति कैसे याद करेंगे, यह अवला याद करना है अगनी और जल ठीके अब हम अश्ति कैसा याद करेंगे में बोन Mother थी एक ठीके उसके अंदर क्या था हमारा भून मैरो ठीके और डों क्या बंता है blood werd ठीके तो हम कैसा याद करेंगे अगर भून अब्लाऍा पड़ोगे अभी अनाटमी में तो तुम्हें बते चलेगा कि बोन एक हार्ड स्ट्रक्चर है है ना हार्ड